नमस्कार साथियो वो मेरी प्यारे पस्पालक भाईयो मैं डॉक्टर दुरुगेश कटारा और आप देख रहे हैं यूट्यूब पर ग्रोगेट बैट बैज आज मैं जिस डिजीज या जिस टॉपिक के बारे मैं या जिस रोग के बारे मैं आप से बात करने वाला हूँ वो ज्यादा तरह गाय यानि काव नसल के अंदर पाई आती है लेकिन साथियो ये अपने आप में कोई रोग भी नहीं होता है बहुत कम केसों में देखा गया है कि ये वफैलो के अंदर भी पाई जाए तो साथियों ये दिक्कत क्या है लेकिन इससे पहले साथियों यदि अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप से मेरी रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक करें शेयर करें वह चैनल को सब्सक्राइब करके वेल आइकोन लिडाओ ताकि आने वाली सभी वीडियों के नोटिफिक्षिशन आप तक पहुंच सकें साथियों बहुत सारे पसूप जब उनका हीट सरकल आता है और अपनी हीट को जब वो डाउन करते हैं तो बलवा के राश्ते साथियों वो बहुत सारा कच्चा बलड फैकते हैं ये क्यों फैकते हैं क्या जब गाए हीट पर आती है और बलड देती है तो वो ग्यावन या प्रेगनेंट हो सकती है बहुत सारे ऐसे क्वेशन है लेकिन ये बलड कैसा फैकती है वो मैं पहले आपको दिखाना चाहता हूँ ये देखिए से ये जो हीफर है है एच एफ नससले है और ये तीन दिन पहले हीट पाई थी और आज ये बलड फैक रही है और ये बलड जो होता है साथियो हमारा पसू एक बार या लाश्ट दो बार कच्चा बलड दे सकता है ये क्यों देता है और ये बलड आता किस जगे से है और ये बलड हमारा जो पसू होता है हीट समापत होने के बाद ही क्यों देता है ऐसे काफी सारे कुश्चन ऐसा थी हो जो वीडियो के माध्यम से आज मैं आपको बताने की पूर कोशिस करूँगा और दूसरा साथी हो क्या ऐसा पसू प्रगनेंट रुख सकता है या नहीं रुख सकता है लेकिन उससे पहले साथी हो थोड़ा पसपालक भाई से भी जानने की कोशिस करते हैं इसे ही जारे उसकी है ना तो यह हीट पर कप से आने लगी है तक्रीवर कितने दिनों से है थिकते हैं पाँच महीने से यानि करीव तीन चार बार हीट पर आ चुकी है आपने इसको कितनी वार ग्यावन करा दिया अब तक तीन वार ग्यावन भी करा दिया निए एक वार तो इसे आपने आइटिफिसिल इंसी मेशन यानि एई कराई थी फिर उसके बाद जो नैच्वल एई कराते हैं सांड के द्वारा उससे भी कराई थी ना लेकिन इसने हर वार बलट दिया है खुन दिया है तो जब आप यह खु आप यह खुन क्यों देती है क्यों देती यह यह आपको बताऊंगा दूसरा यह सही हो जाएगी और यह अपने आप में कोई भीमारी नहीं होती है और यह पक्का कंसीब करेंगी ग्यावन रुगेगी यह सारा सिस्टम बच्चे नानी के उपर डिपेंड करता है पसूब के तो इसकी बच्चेदानी भी चेक की जाएगी उसके बाद में आपको बताया जाएगा ठीक है और यह जाजातरा ब्रहंतियां हैं फिल्ड के अंदर कि यह गाय खून दे रही है तो ग्यावन नहीं रुगेगी यह बहुत से लोग कहते हैं कि इन्फेक्शन हो गया यह इन्फेक्शन ज्यादा बताते हैं लेकिन यह इसी कोई समस्या नहीं है और आपको यह बताया जाएगा कि क्या परिशानी है इसको ठीक है रुग जाएगी यह आवन तो देखा साथियो गाओं के अंदर गत बहुत सारे डॉक्टर्स इस प्रकार के होते हैं और उनके अंदर यह ब्रहंतिया होते हैं कि जब पसु हीट पर आता है और उसके बाद में जब वो ब्लड देता है और उसे वो इन्फेक्शन का रूप लेते हैं नहीं साथियो ऐसा नहीं होता है पसू का ग्यावन नरुकना एक अलग बज़े हो सकती है पसू हीट के बाद में ब्लड देना उसकी एक अलग बज़े होती है वो बज़े क्या होती है पहला हम टॉपिक लेते हैं कि पसू कंसीब नहीं कर रहा है तो उसके लिए मादा के जो और्गन्स होते हैं पांच प्रकार के अंग जो होते हैं उनमें कहीं न कहीं कोई न कोई दिक्कत हो सकती है जैसे सर्विक्स मैं सर्वैटिस हो जहां से आपकी गन सही तरीके से पास नहीं हो पारी हो दूसरा उसका प्रॉपर यूटरस साइज कितना है तीसरा साथियो अंड नलका जिसे हम ओविडक्त कहते हैं और चौथा साथियो ओवरी ओवरी पर जो हीट के समय हमारा ओविलिशन होना चाहिए वो प्रॉपर रूप से हो रहा है और नहीं हो रहा है और पांचवा मैन चीज होती है साथियो इंफेक्शन इंफेक्शन हो या यूटरस में स्वैलिंग हो वो तब होता है जब आपका जो म्यूकस डिस्चार्ज है वो किस प्रकार का आ रहा है और कैसी गंदिगी दे रहा है अगर ये सारी चीज़ें फिट हैं और जो AI टेक्शन है वो जब सीमन इंसी मेशन करता है वो बढ़िया हीट पर और सही जगे पकर रहा है तब आपका पसू कंसिप करेगा रही बात पसू के हीट के बाद में ब्लेड आना तो साथियों में आपको एक किलियर बता देना चाहता हूं कि जब हमारा पसू हीट में आता है और हीट बढ़ती जाती है तो हमारे पसू के सरीर में जो एस्ट्रोजन हार्मोन का लेबिल होता है वो भी बहुत हाई चला जा होता है और वो भी बढ़ता जाता है साथियों और वो तब तक बढ़ता है पसू तब तक हीट पे रहता है जब उसके ओबरी का जो फॉलिकल रैप्चर नहीं होता और रैप्चर होने के बाद में जैसे ही पसू ठंडा पड़ता है तो साथियों जो एस्ट्रोजन का लेबि एक्सा दाउन होता है और पसु साथियों इसके दूसरे दिन उसके यूत्रस से बलड आता है जबकि ये इसकी चीज का पका सायन होता है साथियों कि पसु का सॉइटी रूप से 100% emitशन हुआ है यदि उसने बलड दिया है तो क्यों कि साथियो ओबरी से ही जब फॉलिक रैप्चर होता है वहीं से ये बलड आता है एक और मैं आपको जानकारी देना चाहता हूं साथियो बहुत से डॉक्टर्स के अंदरे ब्रहांतिया होते हैं ये म्यूकस डिस्चार्ज आता कहा से है तो आज मैं आपको वही बता देना चाहता हूं साथियो जो हमारी गाय या भैस जब हीट पर आती है तो यूटर्स के जो कॉडिलेंस होते हैं वो हमारे डिस्चार्ज का निमान करते हैं और हीट के समय वो निकलते हैं और बलवा के रास्ते हमें बाहरी साइन के रूप में दिखाई देते हैं तो साथियो आप ये किलियर समझ गए होंगे कि जैसे ही पसू अपनी हीट सरकल में आता है और स्टार्टिंग हीट से जैसे ही मैटिश्ट्रिस की तरफ जाता है यानि लाश्ट हीट की तरफ जाता है जहां पर उसका ovulation होता है ovulation होने के बाद में heat sound होने के बाद में उसके दूसरे दिन पसू का blood आता है और ये blood ovricks से जब folic rapture होता है उस condition से वहां से निकल करके बलवा के रास्ते हमें दिखाई देता है और ये अपने आप में एक कोई रोग नहीं होता है और ना ही हमें सीज का कोई इलाज करना चाहिए सिर्फ हमें अगर इलाज करना है तो uterus के जो 5 organs होते हैं या 4 organs जो आपको clear rup से समझ में आते हैं 5 organs हैं तो बलवा के में infection न हो बलवा के hole में infection न हो cervix में कोई दिक्कत न हो या आपका जो semen in summation condition है वो सही heat को नहीं catch कर पा रही हो यह सारी समस्चा रहती है बाकी और कोई समस्चा नहीं रहती है धन्यवाद कर दो कर दोका रहती है बाकी और कर दो